सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे Adani Group के शेयरों को लेकर। और Adani Group को लेकर एक बड़ी खबर भी आ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर जो अभी जो बात टिकी हुई थी कि सुनवाई आज होने वाली है, तो सुनवाई स्टार्ट हो चुकी है। अब तक क्या मामला सामने आया है, कितने मामले के ऊपर सुनवाई हुई है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। उससे पहले यहाँ पर देखोगे Adani Group के कुछ एक शेयर है जिनमें अच्छे खासे मोमेंटम हमें देखने को मिले हैं। जैसा कि आप लोग देखोगे अडानी एस जो ग्रुप की एक्वायर की गई थी कंपनी पीछे एसीसी सीमेंट स्टॉक में जो अभी पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास जो अभी तेजी है। Adani Enterprises की बात करें तो इसमें एक परसेंट तक जो तेजी है वो बढ़ चुकी थी, लेकिन अभी के टाइम पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास तेजी। और Adani green के अंदर भी आप लोग देखोगे पॉइंट फोर परसेंट के आसपास, और वहीं Adani port वन परसेंट के करीब डिक्रीज है। तो Adani Power में दो परसेंट की रैली आई है। अंबुजा सीमेंट भी एक परसेंट के करीब डाउन है। और एटीजीएल की बात करें तो वन पॉइंट थ्री परसेंट की तेजी, Adani Wilmar में नई तेजी नई गिरावट, और एनडीटीवी के अंदर जबरदस्त रैली बनी है छः परसेंट के करीब। तो चलिए अभी अब जानते हैं क्या मामले की सुनवाई हुई है, कितनी हुई है और कितनी अभी बाकी है। तो चलिए देखते हैं डिटेल में। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी ऑफिशियल जो जो सीएनबीसी की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर हमें जो अभी एक खबर देखने को मिली है, जो सुर, जो सुनवाई है वो शुरू हो चुकी है। और अब तक कितनी सुनवाई हुई है, किन बातों पर बातचीत होते हुए नजर आई है, चलिए आपको बताते हैं डिटेल में। क्योंकि अभी आज चौबीस जनवरी चौबीस नवंबर है, तो आज उन्हें इसके ऊपर सुनवाई जो अभी होनी थी तो वो शुरुआत हो चुकी है। एक बजकर पचपन सॉरी बारह बजकर पचपन मिनट के आसपास अपडेट आई है, जहां पर देखोगे जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू, अडानी Hindenburg मामले में सुनवाई शुरू। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के सोली जो सॉलिसिटर जनरल ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि बाजार नियामक समय विस्तार की मांग नहीं कर रहा है। Sebi ने सुप्रीम कोर्ट से कहा जांच के लिए 24 मामलों में से 22 मामलों की जो जांच है वो पूरी हो चुकी है, ऐसा जो अभी Sebi की तरफ से इनका बयान आया है। और उसके बाद देखो कि सुप्रीम कोर्ट ने जो Sebi ने सुप्रीम कोर्ट से कहा जांच के लिए 24 में 24 मामलों में से 22 मामलों की जो जांच है वो पूरी हो चुकी है। Sebi ने सॉलिसिटर जो जनरल ने अदालत को बताया कि शेष दो जो दो के लिए जो अभी बाजार नियामकों को विदेशी जो नियामकों से जानकारी की आवश्यकता है, ठीक है, और उनके संपर्क में हूं और समय सीमा पर नियंत्रण नहीं है। सॉलिसिटर जनरल ने यह भी कहा है कि Sebi ने 22 मामलों की जो जांच है वो के बाद निर्णय पर पहुंचने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। तो बाईस मा, चौबीस मामलों की जांच होनी थी टोटल चौबीस में से आप लोग देखोगे बाईस मामलों की जो जांच है वो हो चुकी है, ऐसा Sebi की तरफ से जो अभी इनका कहना है। और क्या बोला गया Sebi की तरफ से, तो यहाँ पर देखो सुप्रीम कोर्ट ने Sebi से सवाल किए। सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि अदालत के हस्तक्षेप का एक कारण शेयर की कीमतों में अस्थिरता थी भाई, ठीक है। सेबी निवेशकों को अस्थिरता से बचाने के लिए क्या कर रहा है? क्या शॉर्ट सेलिंग के संबंध में कोई गलत काम हुआ है? सुप्रीम कोर्ट ने पूछा है सेबी से भी, ठीक है। यानी कि जो शॉर्ट सेलिंग हुई है, प्राइस के अंदर जो उतार चढ़ाव देखने को मिले थे उस टाइम पर, ठीक है, अडानी हिंडनबर्ग की जो Report आपने देखी होगी उसके बाद स्टॉक्स जो है जमकर टूटे और उसके अंदर पब्लिक को तो नुकसान हुआ ही है, और उसी को लेकर जो है अभी सारी बातें हुई है। शॉर्ट सेलिंग के संबंध में कोई गलत काम हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने पूछा है सेबी से। उसके बाद जहां भी शॉर्ट सेलिंग देखी गई है, ठीक है, और कार्यवाही की जा रही है, सेबी ने कहा है। सेबी ने सुप्रीम कोर्ट को बताया, सेबी के सॉलिसिटर जो जनरल के जनरल ने अदालत से कहा जहां भी शॉर्ट सेलिंग देखी गई है कार्रवाई की जा रही है। सेबी का कहना है कि विशेषज्ञ समिति ने नियामक निरीक्षण के लिए कुछ सुझाव बताए हैं जिन पर जो सैद्धांतिक तौर पर सक्रिय जो विचार है वो चल रहा है। यानी कि जहां पर भी शॉर्ट सेलिंग की गई है, जिन्होंने भी की है, उनके विरुद्ध कार्रवाई चल रही है। किस किसने की है, कहां पर की और क्यों की है, तो उसी के बारे में यहाँ पर बातचीत हुई है। उसके बाद यहाँ पर देखो कि सुप्रीम कोर्ट दोपहर दो बजे सुनवाई फिर से शुरू करेगा, क्योंकि भी अभी जो ना सुप्रीम कोर्ट दोपहर दो दोपहर के भोजन के लिए रुका। सीजीआई की सुनवाई वाली बेंच दोपहर दो बजे सुनवाई फिर से शुरू करेगी। तो अब तक यही मामला सामने आया है। सेबी ने बताया कि उन्होंने चौबीस में से बाईस मामलों की जांच पूरी कर ली है, दो की अभी बाकी, और समय के ऊपर कोई नियंत्रण नहीं है, क्या पता अभी जल्द से जल्द हो जाए, क्या पता टाइम लग जाए। उसके बाद सु, ए, सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना है? सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि प्राइस के अंदर जो अस्थिरता रही है उसके पीछे जो शॉर्ट सेलिंग रही है उसके ऊपर ही जो ना अभी बातचीत चल रही है। क्या ये जो ना अभी गलत तरीके से किया गया है शॉर्ट सेलिंग या फिर सही तरीके से, तो उसके ऊपर जो ना अभी सेबी ने कहा है कि आ, हम जो ना अभी सैद्धांतिक तौर पर सक्रिय विचार चल रहा है इस सब सुझाव इस इन सब के ऊपर, ठीक है। तो ये टोटल अपडेट सही है सामने जो आई है। अब दो बजे के बाद सुनवाई होगी, वहां पर क्या कुछ मामला रहेगा। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, टाइम टू टाइम आपको अपडेट मिलती रहेगी। And thank you for watching the video.